श्रीमद् चतुर्थ स्कंद अध्याय 22 से हम लोग पाठ कर रहे हैं। चतुष्कुमार जो कि भगवान के शुद्ध भक्त हैं, महाभागवत हैं, ऐसे चतुष्कुमार पृथु महाराज के साथ वार्तालाप कर रहे हैं। प्रभुपाद अपने कई तात्पर्यों में बताए हैं कि कैसे अगर प्रमाणित वक्ता हो और प्रमाणित श्रोता हो तो कृष्ण कथा पूर्ण रूप से विकसित होती है। यहाँ पर बोलने वाले भी शुद्ध भक्त हैं, सुनने वाले भी शुद्ध भक्त हैं। पृथु महाराज शुद्ध भक्त हैं, चतुष्कुमार भी शुद्ध भक्त हैं। इसलिए जो निर्देश चतुष्कुमार दे रहे हैं ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत गहरे निर्देश हैं। तो एक एक श्लोक को बहुत गंभीरता से हमको श्रवण करना है, पठन करना है। चतुष्कुमार ने बताया किस प्रकार जीवन का उद्देश्य है भगवान की भक्ति में स्थित होना। उन भगवान की भक्ति में स्थित होने के लिए कुछ गुण हैं, जैसे कि समभाव रखना, दूसरों से ईर्ष्या नहीं रखना इत्यादि। और श्रवण कीर्तन के माध्यम से, गुरु के आदेश पालन करने के माध्यम से धीरे धीरे जीवात्मा शुद्ध होता है। तो ये सारे निर्देश चतुष्कुमार दे रहे हैं श्लोक संख्या 27 से आगे। दग्धाशयो मुक्त समस्त तद्गुणो नैवात्मनो बहिरंतर विचष्टे परात्मनोर्यद् व्यवधानं पुरस्तात् स्वप्ने यथा पुरुषस्तद्विनाशे। प्रकल्प प्रभु पढ़िए, अनम्यूट कीजिए। ठीक है, विनोद प्रभु।
जब मनुष्य समस्त भौतिक इच्छाओं से रहित और भौतिक गुणों से मुक्त हो जाता है तो वह अंतः तथा बाह्य रूप से किए गए कार्यों में अंतर नहीं देखता। उस समय आत्म साक्षात्कार के पूर्व विद्यमान आत्मा तथा परमात्मा का अंतर विनष्ट हो जाता है। स्वप्न टूटने पर स्वप्न तथा स्वप्न देखने वाले के बीच कोई अंतर नहीं रह जाता है। हरे कृष्ण।
इस प्रकार से हमने कल भी चर्चा की थी, जो जीवन मुक्त हैं वो जीते जी मुक्त हैं। उनके लिए वास्तव में चाहे जीवन हो चाहे मरण हो, दोनों समान है, उनके लिए कोई भी अंतर नहीं है। तात्पर्य जय माता जी।
तात्पर्य, जब मनुष्य, सॉरी, तात्पर्य, जैसा कि श्री रूप गोस्वामी ने कहा है, अन्य अभिलाषिता शून्यम, मनुष्य को समस्त भौतिक इच्छाओं से रहित होना चाहिए। समस्त इच्छाओं से रहित हो जाने पर तार्किक चिंतन या सकाम कर्म की आवश्यकता नहीं रह जाती। ऐसी अवस्था में यह समझना चाहिए कि वह भौतिक देह से मुक्त है। इसका उदाहरण पहले ही दिया जा चुका है कि सूखी गरी नारियल की जटा से पृथक हो जाती है। यह मुक्ति की अवस्था है, जैसा कि श्रीमद् भागवतम में कहा गया है। मुक्त का अर्थ है स्वरूपेण व्यवस्थिति, अपनी स्वाभाविक वैधानिक स्थिति में रहना। जब तक देहात्म बुद्धि रहती है तब तक सभी भौतिक इच्छाएं पीछा नहीं छोड़ती, किंतु जब मनुष्य ये अनुभव कर लेता है कि वह भगवान श्री कृष्ण का शाश्वत दास है तो उसकी इच्छाएं भौतिक नहीं रहती। भक्त इसी चेतना से कार्य करता है। दूसरे शब्दों में, जब शरीर से संबंधित भौतिक इच्छाएं समाप्त हो जाती है तो मनुष्य वास्तव में मुक्त हो जाता है। जब मनुष्य भौतिक गुणों से मुक्त हो जाता है तब वह अपनी व्यक्तिगत इंद्रिय तृप्ति के लिए कुछ भी नहीं करता। फिर आगे वह जो कुछ भी करता है वह निरपेक्ष स्तर पर होता है। बद्ध अवस्था
हरे कृष्णा। आप म्यूट हो गई माता जी।
हरे कृष्णा। बद्ध अवस्था में दो प्रकार के कर्म होते हैं। मनुष्य शरीर के लिए कार्य करता है, किंतु साथ ही वह मुक्त होने हेतु भी कार्य करता है। जब समस्त भौतिक इच्छाएं या भौतिक गुणों से मुक्त हो जाता है तब वह शरीर तथा आत्मा के लिए कर्म की द्वैता से परे हो जाता है। तब देहात्म बुद्धि समाप्त हो जाती है। इसीलिए श्री रूप गोस्वामी कहते हैं, इहा यस्य हृदय दास्य कर्मणा मनसा गिरा निखिला स्वप-, स्वप्य व्यवस्थासु जीवन मुक्तः स उच्यते। जब मनुष्य श्री भगवान की सेवा में पूर्ण रूप से संलग्न होता है तो वह जीवन की किसी भी अवस्था में मुक्त रह सकता है। वह जीवन मुक्त अर्थात इस भौतिक शरीर में रहते हुए भी मुक्त रह कहलाता है। ऐसी मुक्त अवस्था में इंद्रिय तृप्ति के लिए किए गए कार्यों तथा मुक्ति के लिए किए गए कार्यों में कोई अंतर नहीं रह जाता। जब मनुष्य इंद्रिय तृप्ति की इच्छाओं से मुक्त हो जाता है तो उस पर शोक या मोह के फलों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कर्मियों तथा ज्ञानियों द्वारा किए गए कर्मों से शोक तथा मोह उत्पन्न होता है, किंतु स्वरूप प्रसिद्ध पुरुष जो केवल श्री भगवान के लिए ही कर्म करता है, इन्हें अनुभव नहीं करता। यह एकात्म की दशा है अथवा श्री भगवान के अस्तित्व में तदाकार होना है। इसका अर्थ यह हुआ कि व्यक्तिगत जीव अपना पृथक व्यक्तित्व बनाए हुए रहता है, रहते हुए भी पृथक स्वार्थ नहीं रखता। वह श्री भगवान की सेवा में पूरी तरह लग जाता है और उसे अपनी इंद्रिय तृप्ति से कोई वास्ता नहीं रह जाता। अतः वह केवल पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को देखता है, अपने आप को नहीं। उसके स्वार्थों का पूर्णतः अंश हो जाता है। नींद टूटने पर स्वप्न समाप्त हो जाता है, किंतु स्वप्न में मनुष्य अपने आप को राजा मानकर शाही शान शौनक आदि सब कुछ देख सकता है। स्वप्न समाप्त होने पर वह अपने अतिरिक्त और कुछ नहीं देखता। इसी प्रकार मुक्त पुरुष जानता है कि वह परमेश्वर का अंश है और उन्हीं की इच्छा अनुसार सारे कार्य करता रहता है। इस तरह वह उनके और अपने बीच कोई अंतर नहीं देखता, यद्यपि दोनों की सत्ताएं पृथक पृथक बनी रहती है। नित्यो नित्यानाम चेतन चेतन श्वेतानाम, परमात्मा तथा आत्मा के एकाकार होने का यह पूर्ण बोध है।
तो लोग बड़े उत्सुक रहते हैं कि हम भगवान से एकाकार हो जाएं, एकात्म हो जाएं। प्रभुपाद बता रहे हैं एकात्म होना ही है तो भगवान की इच्छाओं से अपनी इच्छाओं को एकात्म कर लीजिए।
जब भक्त भगवान की इच्छा अनुसार कर्म करता है तो वो कर्म बंधन में बनता नहीं, और जब कर्म बंधन ही नहीं है तो उसके जीवन जीते जी मुक्त अवस्था में पहुंच जाता है। इसीलिए भक्त लोगों को कर्म बंधन कभी बांधता नहीं, वो हमेशा ही भगवान के लिए कार्य करते हैं, भगवान की संतुष्टि के लिए जीवन जीते हैं। आत्मानाम इंद्रियमर्थम च परम यदुभयोरपि सत्याशय उपाधौ वै पुमान पश्यन्ति नन्दय नन्यदा। सुनीता माता जी।
हरे कृष्ण। जब आत्मा इंद्रिय तृप्ति के के हेतु रहता है तो वह नाना प्रकार की इच्छाएं उत्पन्न करता है, जिसके कारण आपको उपाधियां प्राप्त होती हैं। किंतु जब मनुष्य दिव्य स्थिति में रहता है तो वह श्री भगवान की इच्छाओं को पूरा करने के अतिरिक्त और किसी कार्य में रुचि नहीं दिखाता।
तो अलग-अलग उपाधियां क्या हैं? अलग-अलग उपाधियां हैं हमारी अलग-अलग इच्छाओं की पूर्ति। हमने जब इच्छाएं की उससे हमारा अगला शरीर गठित हुआ, वही हमारी उपाधि बनी। लेकिन जब व्यक्ति सारी उपाधियों को छोड़ करके भगवान के दास रूप में स्थित होता है तब उसकी भक्ति शुरू होती है। सर्वोपाधिर् विनिर्मुक्तम तत्परत्वेन निर्मलम ऋषिकेन ऋषिकेश सेवनम भक्तिरुच्यते। भक्ति का मतलब ही है जब सारी इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाया जाए, और ऐसी अवस्था में भक्त कोई और उपाधि से आसक्त नहीं होता। मैं भारतीय हूँ, मैं मेल हूँ, मैं फीमेल हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं क्षत्रिय हूँ, मैं वैश्य हूँ, मैं शूद्र हूँ, मैं ब्रह्मचारी हूँ, मैं गृहस्थ हूँ, ये सब उपाधियों को छोड़ करके भक्त केवल भगवान के दास रूप में अपने आप को स्वीकार करता है। सुजाता माता जी।
तात्पर्य, भौतिक इच्छाओं से आच्छादित होने के कारण आत्मा को विशेष प्रकार के देह की उपाधियों से ढका हुआ माना जाता है। इस प्रकार आत्मा अपने आप को पशु, मनुष्य, देवता, पक्षी इत्यादि मानता है। मिथ्या अहंकार से जनित झूठी पहचान से कई प्रकार से प्रभावित होकर और मोहमयी भौतिक इच्छाओं से आच्छादित होकर वह पदार्थ तथा आत्मा में भेद करने लगता है। जब मनुष्य इस प्रकार के भेदभाव से रहित होता है तब पदार्थ तथा आत्मा में कोई अंतर नहीं रह जाता, तब तो आत्मा ही प्रमुख कारण बन जाता है। जब तक मनुष्य भौतिक इच्छाओं से ढका हुआ रहता है वह अपने आप को भोक्ता या स्वामी मानता है। इस प्रकार वह इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करता है और भौतिक पीड़ा, सुख तथा दुख से प्रभावित होता है। किंतु जब मनुष्य जीवन के इस बोझ से मुक्त, मुक्त हो जाता है तो फिर वह उपाधियों से प्रभावित नहीं होता और वो प्रत्येक वस्तु को परमेश्वर के परिप्रेक्ष्य में आध्यात्मिक मानता है। श्रील रूप गोस्वामी ने भक्ति रसामृत सिंधु में इसकी व्याख्या की है। अनासक्तस्य विषयान अन्यर्थार्ह प्रयुञ्जतः निर्बन्धः कृष्ण संबंधे युक्तं वैराग्यम उच्यते। मुक्त पुरुष को न तो इंद्रिय तृप्ति से न ही किसी भौतिक पदार्थ से लगाव होता है। वह समझ जाता है कि प्रत्येक वस्तु पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान से संबंधित है और प्रत्येक वस्तु का उपयोग श्री भगवान की सेवा में किया जाना चाहिए। फलतः वह किसी भी वस्तु का त्याग नहीं करता। उसके लिए किसी भी वस्तु को त्यागने का प्रश्न नहीं उठता, क्योंकि परमहंस जानता है कि किस प्रकार प्रत्येक वस्तु को श्री भगवान की सेवा में लगाया जाए। मूलतः प्रत्येक वस्तु आध्यात्मिक है, कुछ भी भौतिक नहीं है। श्री चैतन्य चरितामृत में भी कहा गया है कि महाभागवत में कोई भौतिक दृष्टि नहीं होती। स्थावर जंगम देखे ना देखे तार मूर्ति, सर्वत्र हय निज इष्ट देव स्फूर्ति। यद्यपि वह वृक्षों, पर्वतों तथा अन्य जीवों को यहाँ वहाँ देखता है, किंतु वह उन्हें परमेश्वर के सृजन के रूप में देखता है और इस संदर्भ में वह केवल सृष्टा को देखता है, सृजित को नहीं। दूसरे शब्दों में वह सृजित तथा सृष्टा में कोई अंतर नहीं देखता। वह प्रत्येक वस्तु में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के दर्शन करता है। वह प्रत्येक वस्तु में भगवान श्री कृष्ण को और भगवान श्री कृष्ण में प्रत्येक वस्तु को देखता है। यही एकता है। हरे कृष्ण।
तो केवल भगवान के भक्त बनने का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ क्रियाओं को भक्त बंद कर देता है। वो कोई कर्म बंद नहीं करता है, क्रियाएं बंद नहीं करता है, अपितु भगवान के लिए सारे कर्म करता है। इसमें अंतर है। इसको युक्त वैराग्य बोलते हैं। हो सकता है भक्त वह सारे काम करता हो जो ये भौतिकवादी करता है, लेकिन वो करता है भगवान के उद्देश्य के लिए। और जब वो भगवान के उद्देश्य के लिए काम करता है तो वही वस्तु आध्यात्मिक बन जाती है। जैसे मानो कहीं कोई यात्रा कर रहा है, एक भौतिक क्रिया है, लेकिन वही यात्रा कोई भगवान के लिए कर रहा है, वह आध्यात्मिक बन गई। कोई व्यक्ति ऑफिस जा रहा है, वो भौतिक कार्य है, वही वो भगवान के लिए कर रहा है, वही कार्य आध्यात्मिक बन गया। तो आध्यात्मिक और भौतिक का निर्णय चेतना के ऊपर है, बाह्य अवस्था के ऊपर नहीं। निमित्ते सति सर्वत्र जलादौ अपि पुरुषा आत्मानं च परस्यापि भिदां पश्यति नान्यदा। रंगनी प्रिय माता जी।
हरे जब आत्मा इंद्रिय तृप्ति के हेतु रहता है तो वह नाना प्रकार की इच्छाएं उत्पन्न करता है, जिसके कारण उसको उपाधियां प्राप्त होती हैं। किंतु जब मनुष्य दिव्य स्थिति में रहता है तो वह श्री भगवान की इच्छाओं को पूरा करने के अतिरिक्त और किसी कार्य में रुचि नहीं रखता। हरे कृष्ण।
हाँ, ये ये पिछला पिछला अनुवाद है, अभी ये वाला पढ़िए अगला, विभिन्न निमित्तों।
विभिन्न निमित्तों कारणों के फलस्वरूप ही मनुष्य अपने तथा दूसरों में अंतर देखता है। जिस प्रकार जल, तेल या दर्पण में एक ही पदार्थ के प्रतिबिंब भिन्न भिन्न प्रकार से दिखते हैं।
हम्म तो जो अलग अलग वास्तव में व्यक्तियों के कार्यकलाप हैं वो क्या वास्तविक हैं? नहीं, वो वास्तविक नहीं है, वो प्रतिबिंब मात्र है। और ये प्रतिबिंब अलग-अलग चेतना, अलग-अलग उपाधियां, अलग-अलग कर्मों के अनुसार दिखती है। जैसे एक ही वस्तु है, उसका जल में थोड़ा प्रतिबिंब अलग तरह से दिखेगा, तेल में अलग तरह से दिखेगा, थोड़ा दर्पण में और साफ दिखेगा, है वस्तु एक ही। उसी तरह से वास्तविक वस्तु क्या है? भगवान और उनका अंश जीवात्मा, ये वास्तविक कारण है। लेकिन उनकी स्थिति अलग-अलग उपाधियों में, अलग-अलग योनियों में, अलग-अलग स्थितियों में अलग-अलग दिखती प्रतीत होती है, जैसे मानो स्वप्न हो। आयुष प्रभु।
तात्पर्य, आत्मा एक है और वे है पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान। वे स्वांश तथा विभिन्नांश विस्तारों में प्रकट होते हैं। जीव विभिन्नांश विस्तार है। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के विभिन्न अवतार स्वांश विस्तार है। इस प्रकार परमेश्वर की विभिन्न शक्तियां हैं और इन शक्तियों के विभिन्न विस्तार हैं। इस प्रकार विभिन्न कारणों से एक ही तत्व श्री भगवान के विभिन्न विस्तार होते हैं। यह समझ ही असली ज्ञान है। किंतु जब जीव उपाधि से, शरीर से आवृत हो जाता है तो उसे वैसे ही अंतर जान पड़ते हैं, जैसे जल, तेल या दर्पण में देखने पर अपने ही प्रतिबिंबों में अंतर जान पड़ता है। जब कोई वस्तु जल से प्रतिबिंबित होती है तो वह चल प्रतीत होती है, किंतु जब बर्फ से प्रतिबिंब होती है तो स्थिर लगती है। तेल से प्रतिबिंबित होने पर वह वही धुंधली जान पड़ती है। वस्तु एक है, किंतु विभिन्न अवस्थाओं में वह भिन्न प्रतीत होती है। यदि पात्रता, पात्रता के कारण को निकाला, निकाल लिया जाए तो सारी वस्तुएं एक ही प्रतीत होती है। दूसरे शब्दों में, जब भक्ति योग के अभ्यास से मनुष्य परमहंस अथवा पूर्ण अवस्था को प्राप्त होता है तो उसे सर्वत्र भगवान श्री कृष्ण के ही दर्शन होते हैं। उसके लिए अन्य कोई वस्तु रहती ही नहीं। निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं कि विभिन्न कारणों से जीवात्मा पशु, मनुष्य, देवता, वृक्ष इत्यादि जैसे विभिन्न रूपों में दृष्टिगोचर होता है। वास्तव में प्रत्येक जीवात्मा परमेश्वर की तटस्था शक्ति है। अतः श्रीमद् भगवद गीता में व्याख्या की गई है कि जो वास्तव में आत्मा के दर्शन कर लेता है उसे विद्वान ब्राह्मण तथा कुत्ते, हाथी या गाय में कोई अंतर नहीं दिखता। पंडितः समदर्शिनः, जो वास्तव में पंडित है वह केवल जीवात्मा को देखता है, उसके बाह्य आवरण को नहीं। अतः जो अंतर है वह विभिन्न सकाम कर्मों का फल है, और जब हम सकाम कर्म करना बंद करके उन्हें भक्ति कार्यों में रूपांतरित कर देते हैं तो हम यह समझ पाते हैं कि हम अन्यों से भिन्न नहीं है, उनका रूप चाहे जो भी हो। ऐसा केवल कृष्ण भावनामृत के अंतर्गत ही संभव है। इस आंदोलन में विश्व के सभी भागों की सभी जातियों के लोग भाग ले रहे हैं और वे अपने आप को पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के दास समझते हैं। अतः वे काले, गोरे या पीले, लाल में कोई भेदभाव नहीं देखते। अतः कृष्ण भावनामृत आंदोलन ही एकमात्र साधन है जिससे जीवात्मा समस्त उपाधियों से मुक्त हो सकते हैं। हरे कृष्ण।
तो वास्तव में कोई भौतिक वस्तु है ही नहीं, भक्त के लिए कुछ भौतिक नहीं है। वो तो हर चीज को भगवान से संबंधित देखता है, तो उसके लिए कोई चीज भौतिक नहीं है। और भौतिक व्यक्ति के लिए, कर्मी व्यक्ति के लिए हर चीज भौतिक है। वो भगवान के नाम को भी भौतिक समझता है, भगवान के विग्रह को भी भौतिक समझता है, प्रसाद को भी भौतिक समझता है, धाम को भी भौतिक समझता है। तो उनके लिए हर चीज भौतिक है, लेकिन भक्त के लिए हर चीज आध्यात्मिक है। वो हर वस्तु में भगवान का अंश देखता है, हर वस्तु को भगवान की सेवा के लिए देखता है, हर व्यक्ति को जीवात्मा के रूप से देखता है। वो यही समझता है कि ये तो अलग-अलग प्रतिबिंब मात्र मुझे दिख रहे हैं, लेकिन वास्तविक व्यक्ति तो जीवात्मा है जो भगवान का अंश है। अगर ऐसी चेतना व्यक्ति की हो जाए तो उसके लिए कोई भेदभाव रहेगा ही नहीं, उसके लिए कोई भी व्यक्ति आ, दूसरा नहीं रहेगा, पराया नहीं रहेगा, वो सबको भगवान के अंश रूप में स्वीकार कर पाएगा। इंद्रिय विषयाकृष्टै आक्षिप्तं ध्यायतां मना चेतनां हरते बुद्धे स्तंभस्तयो यमेव हृदात्। रेखा माता जी।
जब मनुष्य का मन तथा इंद्रियाँ सुख भोग के हेतु विषय वस्तुओं के प्रति आकर्षित होते हैं तो मन विचलित हो जाता है। परिणाम स्वरूप लगातार विषय वस्तु का चिंतन करने से मनुष्य की असली कृष्ण चेतना वैसे ही खो जाती है, जैसे कि जलाशय के किनारे उगे हुए बड़ी बड़ी कुश जैसी घास के द्वारा चूसे जाने के कारण जलाशय का जल। हरे कृष्ण।
हम्म। इस प्रकार से मन का काम है सतोगुण में रहना। मन सतोगुण में शांत रहता है, भगवत चिंतन में शांत रहता है। लेकिन जब मन को इंद्रियों की इच्छाओं से इधर उधर भटकाया जाता है, मन विचलित रहता है। मन रजोगुण तमोगुण के प्रभाव में कभी संतुष्ट नहीं रह सकता। और ऐसे विचलित मन में मानो कृष्ण चेतना खो सी जाती है। कृष्ण चेतना वास्तविक मन की स्थिति है, लेकिन क्योंकि मन अभी व्यस्त है रजोगुण तमोगुण में, मन कृष्ण चेतना को खो देता है और ऐसी अवस्था में व्यक्ति कभी भी संतुष्ट नहीं रहता। क्या संदर्भ चल रहा है? चतुष्कुमार बता रहे हैं कि भक्त हर वस्तु में कृष्ण का दर्शन करता है, लेकिन अगर इंद्रियों के ऊपर मन रहेगा तो कृष्ण का दर्शन कैसे होगा? वो कृष्ण चेतना लुप्त सी हो जाएगी। यहाँ पर उदाहरण दे रहे हैं, अगर बड़ी बड़ी कुशा घास कहीं लगी हो, वो जलाशय का पूरा पानी पी लेती है। उसी तरह इंद्रिय तृप्ति हमारी सारी शक्ति खींच लेती है, भगवत चिंतन होगा कैसे? इसलिए प्रभुपाद बोलते थे, Krishna consciousness and sense gratification go ill together. इंद्रिय तृप्ति और कृष्ण भावनामृत साथ में, दोनों साथ में नहीं चल सकती, एक चीज पकड़ना होगा। अनिकेत प्रभु।
तात्पर्य, इस श्लोक में बड़े ही सुंदर ढंग से बताया गया है कि हमारी मूल कृष्ण चेतना किस प्रकार दूषित हो जाती है और हम किस प्रकार परमेश्वर से अपने संबंध को उत्तरोत्तर भूलते जाते हैं। पिछले श्लोक में बताया गया है कि हमें निरंतर भगवान की भक्ति में लगे रहना चाहिए, जिससे भक्ति की प्रज्वलित अग्नि समस्त भौतिक इच्छाओं को भस्म कर दे और हम जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त हो सकें। यह वह अप्रत्यक्ष विधि भी है जिससे हम परमेश्वर के चरणारविंद में अपनी अटूट श्रद्धा बनाए रख सकते हैं। जब मन को निरंतर इंद्रिय तृप्ति के बारे में सोचने के लिए छोड़ दिया जाता है तो वह हमारे भौतिक बंधन का कारण बन जाता है। यदि हमारा मन इंद्रिय तृप्ति के विषयों से ही पूरित रहे तो हम कृष्ण भक्ति करने की चाह रखकर भी सतत अभ्यास के कारण इंद्रिय तृप्ति के विषय को नहीं भूल सकते। यदि कोई संन्यास आश्रम ग्रहण कर ले किंतु मन को वश में न कर पाए तो वह सदैव इंद्रिय तृप्ति यथा परिवार, समाज, कीमती घर इत्यादि के बारे में सोचता रहेगा। भले ही वह हिमालय में या जंगल में क्यों न चला जाए, उसका मन इंद्रिय तृप्ति की वस्तुओं में रमा रहेगा। इस प्रकार क्रमशः मनुष्य की बुद्धि प्रभावित होती रहेगी, जिससे कृष्ण चेतना भक्ति के प्रति उसकी मौलिक रुचि समाप्त हो जाएगी। यहाँ पर दिया गया उदाहरण अत्यंत सटीक है। यदि किसी विशाल जलाशय के चारों ओर ऊंची, प्लीज स्क्रॉल डाउन, ऊंची ऊंची कुश घास उगी हो तो उसका जल सूख जाएगा। इसी प्रकार जब भौतिक इच्छाएं बढ़ जाती है तो चेतना का स्वच्छ जल सूख जाता है। अतः कुश को पहले से ही काट देना या समूल नष्ट कर देना चाहिए। श्री चैतन्य महाप्रभु का उपदेश है कि यदि धान के खेत में खरपतवारों को उगने दिया जाए तो वे उर्वरक तथा जल का उपयोग कर लेंगे और धान के पौधे सूख जाएंगे। इंद्रिय भोग की इच्छा ही इस जगत में हमारे पतन का कारण है और हम तीन प्रकार के तापों एवं जन्म मृत्यु जरा तथा रोग के शिकार होते रहते हैं। किंतु यदि हम अपनी इच्छाओं को भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति की ओर मोड़ दें तो हमारी इच्छाएं पवित्र हो जाती है। हम इच्छाओं को मार नहीं सकते, हमें उन्हें विभिन्न उपाधियों से शुद्ध करना है। यदि हम अपने को निरंतर किसी विशेष राष्ट्र, समाज या परिवार के सदस्य के रूप में मानकर उन्हीं का चिंतन करते रहें तो हम जन्म मरण के बद्ध जीवन में दृढ़तापूर्वक उलझ जाते हैं। किंतु यदि हमारी इच्छाएं भगवान की सेवा में लग जाए तो वे पवित्र हो जाती हैं और हम भौतिक कल्मष से तुरंत मुक्त हो जाते हैं। हरे कृष्ण।
तो चुनाव हमको करना है। कई बार हमारी इच्छाएं ऐसी होती हैं, भक्ति भी चलती रहे और भौतिक संसार भी ना छूटे। ये बहुत ही दर्दनाक स्थिति है भक्त के लिए, क्योंकि ना उसको भौतिक संसार में मजा आएगा क्योंकि अब भक्ति का ज्ञान मिल गया, और ना उसकी भक्ति अच्छी से चलेगी क्योंकि वो भौतिक संसार नहीं छोड़ रहा है।
तो ये भूत जैसा बन जाएगा, ना तो अगला शरीर मिला ना ये शरीर मिल रहा, भूत जैसी स्थिति उसकी रह जाएगी। वास्तव में भक्त को अपनी सारी क्रियाओं को धीरे धीरे भगवत सेवा में लगाना चाहिए। क्रिया तो हम नहीं छोड़ सकते, अकेले बैठना नहीं है, मित्रता करनी है भक्तों के साथ मित्रता करेंगे, मजा करना है भक्ति में मजा करेंगे, आनंद उठाना है कीर्तन में डांस करेंगे, जो करना है फिर भगवान को केंद्र में रख के करना है। उसके माध्यम से धीरे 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 भक्त की सारी इंद्रियां, मन, चेतना सब शुद्ध हो जाएंगी। नहीं तो ये भौतिक विचार की खरपतवार सारी शक्ति चूस लेंगी, उसकी चेतना बचेगी कहाँ कृष्ण को अर्पित करने के लिए। श्लोक संख्या इकतीस। भृष्यति अनुस्मृतिश्चित्तं ज्ञान भ्रंश स्मृतिक्षये तत्रोधं कवयः प्राहुर आत्मा हन्वम आत्मनः। अनीता साहू माता जी।
जब मनुष्य अपनी मूल चेतना से इधर उधर हटता है तो वह न तो अपनी पूर्व स्थिति को स्मरण रख पाता है और न वर्तमान स्थिति को पहचान पाता है। स्मरण शक्ति के नष्ट हो जाने पर जितना भी ज्ञान अर्जित किया जाता है, वह एक झूठी आधारशिला पर टिका रहता है। जब ऐसी घटना घटती है तो पंडित जन कहते हैं कि आत्मा का विनाश हो गया। हरे कृष्ण।
देखिए, जब भौतिक इच्छाओं ने सारी शक्ति, ऊर्जा, स्मरण शक्ति, चेतना सब चूस ली, भगवत चिंतन अब रहा नहीं, जीवात्मा को अपने स्वरूप का बोध रहा नहीं, तो अब क्या होता है, ऐसी स्थिति हो जाती है जैसे मानो किसी की याददाश्त खो गई हो। अच्छा, किसी की याददाश्त खो जाए तो लोग जो बता देते हैं वही व्यक्ति मान लेता है। लोग बोलते हैं कि नहीं नहीं आप तो चपरासी थे, वो भले ही मैनेजर होगा, वो चपरासी खुद को समझने लगता है। तो भौतिक संसार में व्यक्ति की ऐसी ही स्थिति हो जाती है। भगवत चिंतन छोड़ करके, अपने स्वयं के भगवत सेवा के स्वरूप को छोड़ करके जीवात्मा अपने आप को भौतिक जगत का अंश मानने लगता है। और फिर लोग उसको जो समझा देते हैं मान लेता है। लोग बोलते हैं बेटा अच्छी पढ़ाई करो, अच्छी नौकरी करो, अच्छा व्यापार करो, बस इसी में आनंद है और इसी में लगा रहता है। इसको बोलते हैं आत्महा। जैसे मानो किसी ने अपनी आत्मा का आत्मदाह कर लिया हो। आत्मा कभी विनष्ट नहीं होती, लेकिन अपने आप को खो देना मतलब अपने आप को एक तरह से विनष्ट करने के समान है। ऐसे समय में भगवान के शुद्ध भक्त आकर के हमको पुनः याद दिलाते हैं, जीव कृष्ण दास कर ले विश्वास तो और दुख नहीं। ए जीव, तुम कृष्ण के दास हो, तुम ये स्मरण करो कि तुम्हें कृष्ण की सेवा करनी है। और यदि ये विचार स्पष्ट हो जाए चेतना में तो फिर और दुख कहाँ है, फिर दुख का सवाल ही नहीं उठता। कैलाश प्रभु, तात्पर्य।
वो आप म्यूट हो गए दोबारा से। यस, पढ़िए।
जीवात्मा या आत्मा सदैव अस्तित्व में रहने वाला एक शाश्वत है, इसका विनाश नहीं हो सकता। किंतु जब वास्तविक ज्ञान काम नहीं करता तो पंडित जन कहते हैं कि उसका विनाश हो चुका है। मनुष्यों तथा पशुओं तथा मनुष्यों में यही अंतर है। कम बुद्धि वाले दार्शनिकों के मतानुसार पशुओं में आत्मा नहीं होती, किंतु वास्तविकता ये कि पशुओं में आत्मा होता है। फिर भी पशुओं में निरी अज्ञानता के कारण ऐसा लगता है कि उनकी आत्मा विनिष्ट हो चुकी है। बिना आत्मा के शरीर हिल नहीं सकता। सजीव एवं निर्जीव शरीर के बीच यही अंतर होता है। जब आत्मा शरीर से बाहर निकल जाता है तो शरीर मृत कहलाता है। आत्मा को तभी विनिष्ट कहा जाता है जब समुचित ज्ञान प्रदर्शित नहीं हो पाता। हमारी मूल चेतना कृष्ण चेतना है, क्योंकि हम श्री कृष्ण के अंश हैं। जब ये चेतना दिग्भ्रमित हो जाती है, जीव भौतिक वातावरण में आ गिरता है, जिससे मूल चेतना दूषित हो जाती है। तो ये सोचने लगता है कि वह इस भौतिक तत्वों की उपज है। इस प्रकार वह पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का अंश होने की अपनी स्थिति को उसी प्रकार भूल जाता है जिस प्रकार सोते समय मनुष्य अपने आप को भूल जाता है। इस प्रकार मूल चेतना के कार्यकलापों के अवरुद्ध होने से विनिष्ट आत्मा के सारे कार्यकलाप मिथ्या आधार पर संपन्न होते हैं। आज के समय में मानवीय सभ्यता देहात्म बुद्धि की झूठी भूमिका पर कार्य कर रही है। अतः ये कहा जा सकता है कि वर्तमान युग के लोगों ने अपनी आत्मा खो दी है और इस प्रकार वे पशु तुल्य है। हरे कृष्ण।
इस प्रकार से जीवात्मा अपने आप को खो देता है। वास्तव में भगवान का अंश है, हमेशा उसको आनंद में रहना चाहिए, हमेशा उसको भगवत सेवा में रहना चाहिए, और यही उसका स्वभाव भी है। इस तरह अगर वो रहेगा तो कभी उसको कोई कष्ट क्लेश होने ही नहीं वाला है। लेकिन फिर भी इच्छा ऐसी होती है कि वो अलग-अलग चीजों में लिप्त रहे। मैं एक आपको वीडियो दिखा रहा हूँ चार मिनट की। ये प्रभुपाद कई बार इसका उदाहरण देते थे, प्रोडिगल सन। आप लोग इस वीडियो को देखिए, ऑल्दो इंग्लिश में है लेकिन आपको समझ में पूरी कहानी आएगी।
A man had two sons. The younger son told his father.
Father, I want my share of your estate now, before you die.
So his father agreed to divide his wealth between his sons.
A few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land. And there he wasted all his money in wild living.
Go ahead, throw them again.
About the time his money ran out, a great famine swept over the land and he began to starve. He persuaded a local farmer to hire him, and the man sent him into his fields to feed the pigs. The young man became so hungry that even the pods he was feeding the pigs looked good to him, but no one gave him anything. When he finally came to his senses, he said to himself, At home, even the hired servants have food enough to spare, and here I am dying of hunger. He wasted everything his father gave him. While he had the job of feeding the pigs, the young man became so hungry that even the pods he was feeding the pigs looked good to him.
ठीक है, अभी मैं
But no one gave him anything. Finally, he came to his senses. But when he was still a long way off, his father saw him and felt sorry for him. He ran to his son.
And he hugged and kissed him.
Hurry and bring the best clothes and put them on him. Give him a ring for his finger and sandals for his feet. Get the best calf and prepare it, so we can eat and celebrate. This son of mine was dead, but has now come back to life. He was lost and has now been found.
And they began to celebrate.
इस तरह हम लोग देखते हैं कैसे हमारी स्थिति भी ऐसी ही है। हम कृष्ण के साथ थे, कृष्ण के साथ हमने लड़ाई कर ली। कृष्ण हमको आपके साथ नहीं रहना, हमें अपना हिस्सा दो और हमको जाने दो। कृष्ण ने बहुत समझाया, अरे आपका ये स्वभाव नहीं है, आप मेरे दास हो, यहीं पर प्रसन्न रहोगे। नहीं नहीं, मुझे अलग जाना है। ठीक है, भगवान ने बोला ठीक है, तुम भौतिक संसार ले लो। भौतिक संसार में आके शुरू में तो बड़ा अच्छा लगा, प्रयास किया, लेकिन जैसे जैसे यहाँ धन खत्म हो रहा है और व्यक्ति की ऊर्जा, ऊर्जा रूपी धन, चेतना रूपी धन खत्म होती है। जैसे अभी भागवत में हमने पढ़ा कि कुशा घास सारा जल पी गया, उसी तरह इंद्रिय तृप्ति व्यक्ति की सारी ऊर्जा चेतना जब पी जाती है, वो हताश निराश हो जाता है और ऐसी अवस्था में उसकी स्थिति जर्जर हो जाती है, पशु तुल्य उसकी स्थिति हो जाती है। और ऐसी पशु तुल्य स्थिति में अब उसको स्मरण आता है, मैंने भगवान को क्यों छोड़ा। अगर ऐसा सौभाग्य हो कि वो गुरुजनों से मिल जाए, भक्तजनों से मिल जाए, तो वो पुनः फिर भगवान के आश्रय में आने के लिए तत्पर हो जाता है। भगवान जब देखते हैं कि ऐसा जीव मेरे पास आना चाहता है, मेरे पास आने के लिए उत्सुक हो रहा है, हम तो रेंगते रेंगते जाते हैं, भगवान दौड़ते दौड़ते आते हैं। भगवान सोचते हैं कि ये जीव भटकता भटकता अब मेरे आश्रय में पुनः आना चाहता है, तो गुरु को, वैष्णवों को हर तरह से हमारे पास मदद भेजते हैं, जिससे हम पुनः उनके धाम में वापस लौट के आ सके। और जब जीव भगवत धाम वापस जाता है तो वहां पर बड़ा सेलिब्रेशन होता है, वहां पर उत्सव होता है कि ये जीव भटकता भटकता अब वापस भगवान के धाम में आ गया है। तो इस तरह ये भौतिक संसार में जीव की स्थिति है और हम सब की कहानी है। हमको पुनः अपनी आध्यात्मिक चेतना को बढ़ा करके भगवान के धाम में वापस जाना है। हरे कृष्णा। ग्रंथराज श्रीमद्भागवतम की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। किसी का कोई प्रश्न है?
यस, आरती माता जी
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी दो तीन प्रश्न हैं, बहुत सारे मैंने लिख कर रखे हैं।
हम्म,
हाँ प्रभु जी, एक तो सबसे पहले ये समझना था ना, मतलब पिताजी से डिस्कशन होता है अष्टांग योग और भक्ति योग कितना सार्थक है, मतलब वो ऐसे।
बताइए। दोनों ही सार्थक है, दोनों ही सार्थक हैं। अष्टांग योग भक्ति योग का बच्चा है। <laughs> अष्टांग योग की पराकाष्ठा है समाधि, और भक्त लोग हमेशा ही समाधिस्थ रहते हैं। समाधि का अर्थ क्या है? समाधि का अर्थ है जो आपका ध्येय है, जो आपका साध्य है, उसके ऊपर चेतना स्थित होना, ये ये समाधि है। जब चेतना और कहीं नहीं जाती, केवल और केवल साध्य वस्तु पर फिक्स रहती है, उस स्थिति को बोलते हैं समाधि। और भक्त लोग हमेशा भगवान के ऊपर अपनी चेतना को स्थित रखते हैं। इसलिए भगवान बोलते हैं सारे योगियों में सर्वश्रेष्ठ योगी कौन है? मेरा भक्त। मेरा भक्त सर्वश्रेष्ठ योगी क्यों है? क्योंकि हमेशा तेषाम सतत युक्तानाम भजताम प्रीतिपूर्वकम, हमेशा मेरी सेवा में, मेरे चिंतन में हमेशा लगा रहता है, मेरे कीर्तन गाने में, मेरे, मेरी भक्ति में, मेरे सेवा में, मेरे प्रचार में हमेशा लगा रहता है। तो भक्त चलते फिरते ही समाधि में रहते हैं। इसलिए अष्टांग योग की जो परिपक्व अवस्था है वो भक्तों के लिए शुरुआत है। इसीलिए मैंने बोला अष्टांग योग भक्ति योग का बच्चा है, लेकिन एक सीढ़ी है। कई लोग अष्टांग योग के माध्यम से भगवान की प्राप्ति करते हैं, लेकिन जो समझदार हैं वो डायरेक्ट भक्ति योग का आश्रय लेते हैं, जिससे उनको इधर उधर समय व्यर्थ ना करना पड़े। ठीक है,
जी प्रभु जी, जैसे उसमें यम नियम प्राणायाम प्रत्याहार।
हाँ, ये सब यम नियम मतलब क्या निषेध है, क्या करणीय है। हम लोग भक्ति में भी करते हैं, चार नियम पालन करते हैं, उसके बाद सोलह माला का जप करते हैं, यम नियम, सुबह जल्दी उठना, सतोगुणी जीवन जीना, उसके बाद प्राणायाम, आसन, प्रत्याहार, धारण, ये सारी जो क्रियाएं हैं, ये इनका उद्देश्य क्या है? समाधि तक पहुंचना। जैसे मानो कोई भी क्रिया हम करते हैं तो कोई उद्देश्य के लिए करते हैं। मानो कोई गाड़ी चला रहा है तो अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए तो चला रहा है। अब मान लो कोई गंतव्य तक आपको एरोप्लेन से ले जाए तो आप गाड़ी से क्यों जाएंगे? अगर कोई लिफ्ट से आपको सौ मंजिल तक ले जाए तो सीढ़ी से चढ़ के क्यों जाएंगे? तो अष्टांग योग वो सीढ़ियां हैं, लेकिन भक्ति योग वो लिफ्ट है जिससे डायरेक्ट व्यक्ति भगवान की चेतना में स्थित होता है और वो हमेशा ही समाधिस्थ रहता है। ठीक है, अनिकेत प्रभु?
हाँ प्रभु जी, इसमें जैसे एक जीव दया की बात आई, पौधों की सेवा करना और भगवत सेवा बरा- बराबर है, सही है क्या?
नहीं। <laughs> जीव दया का अर्थ है हर जीव को भगवान के अंश रूप में देखना। ऐसा नहीं है कि जीव की सेवा भगवान की सेवा हो गई, ये तो मायावाद दर्शन है। लेकिन ये सोचना कि हर जीव भगवान का अंश है, तो अगर मैं जीवों की मदद करूं, उनकी सेवा करूं तो भगवान प्रसन्न होंगे, ये सोचना है। थोड़ा सूक्ष्म अंतर है। एक विचार है जीव की सेवा भगवान की सेवा हो गई, नहीं, ये गलत विचार है। लेकिन ये सोचना कि अगर मैं इन जीवों की सेवा करता हूं, इनकी मदद करता हूं, इनको कृष्ण भक्ति में लाता हूं, तो भगवान ये देख करके प्रसन्न होंगे, ये सही विचार है। तो इसमें भक्त यही सोचते हैं कि अगर मैं ज्यादा से ज्यादा जीवों को मदद करूं, मुख्यतः कृष्ण चेतना में लाने के लिए, उनकी कृष्ण चेतना की वृद्धि करने के लिए, तो वास्तव में भगवान की प्रसन्नता इससे होगी, तो वो जीव दया है। ठीक, ये
जी प्रभु जी, वन मोर। भौतिकतावादी को कैसे पूर्णता से भौतिक कैसे पूर्णता से छोड़ा जा सकता है, कितना व्यावहारिक है?
पूर्ण रूप से व्यवहारिक है। अगर कोई व्यक्ति बड़ी नौकरी पकड़ता है तो छोटी नौकरी छोड़ना कितना व्यवहारिक होता है उसके लिए? आरती माता जी, बड़ा जॉब मिल जाए किसी को तो छोटा जॉब छोड़ना कितना व्यवहारिक होता है? आपसे पूछ रहा हूं।
जी जी, प्रैक्टिकली सही है।
हाँ, उसी तरह अब भगवान की सेवा जो कर रहे हैं, भगवान के उद्देश्य से सारे कर्म कर रहे हैं, तो भौतिक कीचड़ में दोबारा से क्यों जाएंगे?
हाँ
वो पूर्ण रूप से व्यवहारिक है। और ये भक्त के साथ स्वतः होता है। ऐसा नहीं है कि उसको बड़ा कठिन प्रयास करना पड़ रहा है कि अरे अब मैं कैसे मूवीज छोड़ूं, अरे मैं कैसे अब भौतिक लोगों की संगति छोड़ूं। उसको इतना आनंद हरिनाम में, भगवत कथा में, भगवान की सेवा में आने लगता है कि अपने आप उसकी रति, अपने आप उसकी आसक्ति भौतिक वस्तुओं से छूटने लगती है। तो ये स्वतः होता है। केवल हमें हर हर कर्म को भगवान के उद्देश्य से करना है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं है, प्रभुपाद भी तात्पर्य में स्पष्टीकरण करें कि अपनी जिम्मेदारियों को, कर्मों को व्यक्ति छोड़े ना, लेकिन उसी को वो जब भगवान के लिए करने लगता है तो उसमें जो इंद्रिय भोग की आकांक्षा है वो व्यक्ति छोड़ देता है और फिर वही क्रिया को भगवान के लिए करता है। तो ये उसके पीछे उद्देश्य है।
प्रभु जी, एक चर्चा चल रही थी कि भगवान होंगे, ब्रह्मांड होगा, हमें क्या करना है, हम अपना काम करें, क्या जरूरत है?
हाँ, वो वो पशु विचार है। जैसे पशु को कोई फर्क थोड़ी पड़ता है कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने कि राहुल गांधी प्रधान होगा होगा, हम तो पशु हैं। तो उसके हिसाब से कोई भी भगवान हो, कोई भी व्यक्ति हमारे ऊपर हो, नियंत्रण कर रहा हो, हमें क्या फर्क पड़ता है, हम तो पशु हैं। तो ये पशु का विचार है। अगर ऐसा विचार किसी के अंदर है तो फिर उससे आगे बातचीत करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों?
क्योंकि वो तो अपने पशुतुल्य जीवन में संतुष्ट है। उसको फिर आप प्रसाद खिलाओ, वो उसके लिए काफी है। उसके लिए फिर शास्त्र ज्ञान की चर्चा अभी तक उसका स्तर उतना हुआ नहीं, उसकी पहले सुकृति बढ़ाने की आवश्यकता है। ठीक है,
और जन्म मृत्यु के चक्र से छूटना क्यों है?
अगर किसी को मजा आ रहा है पिटाई खाने में तो पिटाई खाता रहेगा। जेल से छूटना क्यों है? क्योंकि जेल कष्टदायक है। यही भौतिक संसार का नियम है कि जब तक व्यक्ति भगवत उन्मुख नहीं रहेगा तब तक उसके जीवन में कष्ट रहेगा। ये प्रश्न कुछ ऐसा ही हुआ कि मछली को पानी में जाने की आवश्यकता क्यों है? मछली जमीन पे भी तो रह सकती है। हाँ रह सकती है, तड़पती रहेगी, लेकिन जब पानी में जाएगी तब उसकी स्वाभाविक उसकी स्थिति है। तो ये विकल्प नहीं है, आत्मा का ये विकल्प नहीं है कि भगवत भक्ति करना है कि नहीं करना है। It's not flavour of ice cream कि चलो आज मैं स्ट्रॉबेरी खाता हूँ, कल मैंने चॉकलेट खाई थी, परसों मैं वनीला खाऊंगा। नहीं, ये आत्मा का स्वरूप है, उसका स्वभाव है भगवत भक्ति। तो अगर वो भगवत भक्ति नहीं करेगा तो वो अपनी स्वाभाविक स्थिति से प्रतिकूल जा रहा है और उसको जन्म मृत्यु का चक्र बोलते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति को उस पिटाई खाने में, उस तड़पन में, उस असंतोष में ही अच्छा लग रहा है तो फिर उसकी मदद हम कैसे करेंगे? लेकिन अगर व्यक्ति इतना समझ जाए कि मेरा स्वभाव है कृष्ण सेवा और ये स्वभाव के अनुकूल मुझे चलना है, तो फिर उसको जन्म मृत्यु के चक्र से बाहर निकलने की प्रेरणा आएगी।
प्रभु जी आपका समय देने के वेरी सॉरी, छोटा सा एक और। प्रभु जी जैसे बहुत सारे
मैं तो मैं तो सारे मैं तो बोलता सक, बोल सकता हूँ, लेकिन बाकी जो पांच भक्त ने हाथ खड़ा किया वो आपको श्राप देंगे फिर।
सॉरी कल पूछ लूंगी।
कल बाकी प्रश्न। अनिकेत प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी अभी <clears throat> हमने एक श्लोक में देखा था, वहां पे मेंशन था कि जैसे सेंस और सेंस ऑब्जेक्ट्स यानी इंद्रिय विषय की जो वासना है वो जब हमारे माइंड में उसके ख्याल आते हैं सो पूरा माइंड एजिटेट हो जाता है। और उस समय मैंने महसूस करा है कि जैसे माइंड बहुत ज्यादा एजिटेट हो गया तो उसको वापस वहां से निकाल के लाना, प्लस अगर उसको निकाल के लाए भी तो वापस एक दो घंटे बाद वही चीजों पे वापस माइंड जाता है। ऐसा दो तीन बार मैंने ऑब्जर्व करा है। तो क्या कोई ऐसा सिंपल तरीका है, क्योंकि उस समय माइंड बहुत एजिटेट होता है, तो क्या कोई ऐसा तरीका है जो माइंड को पूरी तरीके से वहां से निकाल सके?
देखो ये अभ्यास की बात है। जैसे मानो आपको अभी अपने रूम में बैठे बैठे ये इच्छा हो रही है कि आप बुर्ज खलीफा के टॉप फ्लोर पे अपार्टमेंट रखो और वहां पर बढ़िया आर्म चेयर पे बैठ करके आराम करो, आपको ये इच्छा हो रही है? हो रही है?
नहीं।
क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि आपको उसका अभ्यास नहीं है। मान लो आप दो दिन वहां रह करके आ जाओगे ना तो बार बार वो याद आएगा, अरे कितना अच्छा था, टॉप फ्लोर पे बैठा था, वहां पर कितनी सुविधा थी। तो जिस चीज का अभ्यास होता है मन उसी के पीछे भागता है।
अभी हमारा अभ्यास भौतिक संसार में जड़ वस्तुओं के लिए बहुत ज्यादा हो गया है, इसलिए बार बार वो विचार मन में आते हैं। परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? भक्ति की साधना का अभ्यास मन को देना है। जब मन को भगवान की मंगल आरती में संतोष मिलने लगेगा, जब मन को हरिनाम में संतोष मिलने लगेगा, भक्तों की संगति में ऐसे क्षण आएंगे जब आपको भगवान के सामने खड़े होकर ऐसा लगेगा कि यही तो मेरा जीवन है। ये मन को जब ये एक्सपीरियंसेस स्टोर होना शुरू हो जाएंगे तो जब मन एजिटेट होगा तो वो एक्सपीरियंस आपको बचाएंगे। कह रहे मैं क्यों ये छोटी छोटी चीजों के लिए अपना मन खराब कर रहा हूं, मेरा उद्देश्य तो भगवत भक्ति है। तो ये अभ्यास की बात है, क्योंकि चिरकाल से भौतिक संसार में हमारा अभ्यास भौतिक संसार का हो गया है, इसलिए मन का मन का ज्यादा झुकाव भौतिक इंद्रिय तृप्ति के प्रति होता है। अब हमको उस झुकाव को मोड़ना है। जैसे कभी कभी पेन का ढक्कन होता है ना, जैसे पेन का कैप है, ये कभी कभी ऐसा चौड़ा चौड़ा हो जाता है। अब इसको अगर अपन को यहाँ पर लाना है तो थोड़ा विपरीत दिशा में मोड़ना होता है, जिससे वो नॉर्मल दिशा में आ जाए। अभी क्या हमारा झुकाव भौतिक संसार की तरफ हो गया, अब साधना के माध्यम से हम दोबारा उस मन को इस साइड मोड़ रहे हैं। तो जब उसका अभ्यास आध्यात्मिक हो जाएगा तो फिर उसका इधर उधर भटकना कम हो जाएगा। ठीक है,
ठीक है Prabhu ji, thank you very much.
Basant Prabhu last question, फिर बाकी क्वेश्चन कर लेंगे।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी। वैसे तो लगभग सब सारे क्वेश्चन के उत्तर से ही मेरे डाउट क्लियर हो गए हैं। बस एक छोटा सा प्रैक्टिकली जो अ, जैसे अभी हम अ, वहाँ मंदिर भी नहीं आ पा रहे हैं और अ, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अ, अभी जो पढ़ रहे थे कि भगवान के सभी अ, अंश हैं, तो हमारे घर में जो पत्नी है, बच्चे हैं या ऑफिस में जो काम है, इसको मैं क- क- थोड़ा सा कभी कभी टच करता हूँ कि यस ये सब भगवान के हैं और ये मेरा भगवान का सेवा है, इस तरह का फीलिंग आती। लेकिन उस स्टेज में हम हमेशा नहीं रहते, किसी जिस दिन रहते हैं उस दिन तो बहुत अच्छा फील करते, पर उसकी प्रोबेबिलिटी जीरो पॉइंट बहुत कम है।
अगर उस स्टेज में, अगर उस स्टेज में आप हमेशा रहेंगे तो आप हो जाएंगे श्री श्रीमद बसंत प्रभु, आप शुद्ध भक्त हो जाएंगे। फिर फिर आप साधक थोड़ी रहेंगे। प्रभुपाद तात्पर्य में शुद्ध भक्त का लक्षण बता रहे हैं। स्थावर जंगम देखे ता, ना देखे तार मूर्ति, सर्वत्र हाय तार इष्ट देव स्फूर्ति। भगवान बोल रहे हैं अगर सब जगह इष्ट देव की प्रतिबिंब देखे, उनकी स्फूर्ति देखे, उनकी शक्ति देखे, तो वो शुद्ध भक्त का लक्षण है। तो अभी हमको ये समझना है कि हम साधक स्तर पर हैं। साधक स्तर का मतलब जैसे बच्चा चलना सीखता है, बार बार गिरता है, फिर उठ के चलने का प्रयास करता है, फिर गिरता है, फिर उठ के चलने का प्रयास करता है। तो हम प्रयास कर रहे हैं। कभी कभी हो सकता है हम अच्छी चेतना में रहें, कभी कभी हो सकता है हमारी चेतना नीचे जाए, लेकिन हमको ये पथ छोड़ना नहीं।
हम जब निष्ठा से ये पथ पर चलते रहेंगे, धीरे धीरे हम देखेंगे कैसे हमारी चेतना शुद्ध होती जा रही है, कैसे हमारा दृष्टिकोण पवित्र होता जा रहा है, कैसे हमारा संसार कृष्णमय होता जा रहा है। तो ये चेतना धीरे धीरे साधना के माध्यम से होती है। ठीक है,
Thank you so much Prabhu ji. Hare Krishna.
Srila Prabhupada की जय, समवेत भक्त वृंद की जय। अच्छा, आज शाम से मंदिर में सुबह शाम क्लास होगी। आज श्री श्रीमद् भक्ति प्रेम स्वामी महाराज देंगे, कल भी महाराज देंगे, परसों श्री श्रीमद् लोकनाथ स्वामी महाराज मंदिर में आ रहे हैं, और तेईस तारीख को श्री श्रीमद् भक्ति केवल गोपेंद्र महाराज प्रवचन देंगे। तो तीन चार दिन अभी बड़े बड़े वरिष्ठ भक्तों का, सन्यासियों का संग मिलने वाला है। तो सुबह शाम आप लोग प्रयास कीजिए, मंदिर में आके सारे कार्यक्रम में भाग लीजिए। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद समवेत भक्त वृंद की जय।